नमस्कार मेरे प्यारे मित्रों, स्वागत है आपका एक बार फिर से श्री गरुड़ धर्म में। चरित्रहीन होती है महिलाएं कैसे करे पहचान, यकीन न हो तो देखे लक्षण। आज के समय में हर व्यक्ति यही चाहता है कि उसे एक अच्छी और चरित्रवान पत्नी मिले, लेकिन स्त्रियों के स्वभाव और दिमाग को समझना बहुत मुश्किल काम है। आज के समय में चरित्रवान लड़की मिलना बहुत मुश्किल होता है। तो चलिए आज हम आपको कुछ संकेत बताएंगे जिससे आप पता लगा सकेंगे कि लड़की चरित्रवान है कि नहीं। चरित्रहीनता के अर्थ, यहाँ पर सबसे पहले हमें चरित्रहीनता के अर्थ को सही से समझने की जरूरत है। चरित्रहीन स्त्री से कतई यह मतलब नहीं है कि वह अपनी शादी से पूर्व किस इंसान के साथ थी, वरन इसका अर्थ यह है कि वह वर्तमान में अपने पति के अलावा किसी और मर्द के साथ रिश्ते में है। तो आप समझ सकते हैं कि इस प्रकार के रिश्ते को कौन झेलेगा। जब कोई महिला एक प्रेमी या पति के रहते दूसरे पुरुष के साथ संबंध बनाती है तो वह स्त्री चरित्रहीन कही जाती है। आज हम आपको चरित्रहीन महिलाओं के कई लक्षणों के बारे में बताने जा रहे हैं। आपके परिवार के साथ बुरा व्यवहार, यदि पत्नी चरित्रहीन है तो वह आपके परिवार पर कभी भी अच्छे से ध्यान नहीं दे पाएगी और घर के काम को ठीक से नहीं करेगी। आपके माता-पिता और घर के सदस्यों के साथ बार-बार झगड़ सकती है। ऐसी स्थिति के अंदर आपको संभल जाना चाहिए। चरित्रहीन महिला परिवार को एक बोझ समझती है और बार-बार परिवार के अन्य सदस्यों से अलग हो जाने की बात भी कह सकती है। पति के प्रति अनादर का भाव, यदि कोई महिला चरित्रहीन है तो वह अपने पति या प्रेमी का अनादर करेगी और वह भी बिना किसी कारण से उसको ताना मारेगी। चरित्रहीन स्त्री हमेशा से ही अपने पति या प्रेमी को पसंद नहीं करेगी। इस वजह से वह उसका अपमान करने की कोशिश करेगी। यदि आपकी कोई महिला मित्र या पत्नी बार-बार बिना किसी कारण से कोस रही है तो आपको समझ जाना चाहिए कि कहीं कुछ तो गड़बड़ है। मोबाइल की गोपनीयता रखना, अधिकतर जो स्त्री चरित्रहीन होती है वे अपने पति को अपना मोबाइल कभी नहीं सौंपती है। यदि आपकी पत्नी आपको अपना मोबाइल फोन नहीं सौंपती है और फोन आने पर उठाने से भी मना करता है तो आपको समझ लेना चाहिए कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है, क्योंकि पति पत्नी में इस तरह की गोपनीयता आपको कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगी। हालांकि यह एक सौ।
फीसदी सच ही नहीं है कि पत्नी आपको मोबाइल ना दे तो वह चरित्रहीन ही हो। बार बार घर से बाहर जाना, यदि आपकी पत्नी बार बार बिना कारण बहाने बनाती हुई अकेले घर से बाहर जाती है तो यह चरित्रहीनता के संकेत हो सकते हैं। यदि आपकी पत्नी बार बार बिना किसी कारण घर से अकेले बाहर जाने की कोशिश करती है तो आपको उसके पीछे जाना चाहिए और देखना चाहिए कि कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं चल रहा है। आमतौर पर इस प्रकार की महिलाओं को यदि आप जाने से रोकते हैं तो वे बहुत ही दुखी हो जाती हैं और कई बार अपने ही पति से झगड़ने भी लगती है। आपके साथ कम समय बिताना, यदि आपकी पत्नी आपके साथ बहुत ही बोरियत महसूस करती है और आपके आने से वह काफी दुखी दिखाई देती है तो कुछ समस्या है और आपको इसका कारण जानना चाहिए। आप अपनी पत्नी से बात कर सकते हैं। यदि वह आपसे सच में प्यार करती है तो साफ साफ बताएगी कि समस्या क्या है। एक चरित्रहीन महिला आपको हमेशा धोखे में रखने की कोशिश करती है। संबंध बनाने में अरुचि, यदि महिला एकदम से सही है, उसे किसी तरह की समस्या नहीं है, तो वह अपने पति को हर प्रकार का सुख देना चाहेगी, लेकिन यदि वह अपने पति को धोखा दे रही है तो फिर वह उससे संबंध बनाने में अरुचि रखेगी और बार बार किसी बहाने को लेकर बात को टाल देगी। हालांकि ऐसा और कारणों से भी हो सकता है, लेकिन इसमें आपको और गहराई से देखना होगा कि महिला के दिमाग में क्या चल रहा है और उसके दूसरे व्यवहार पर आपको नजर रखनी होगी। आप समझ सकते हैं कि चरित्रहीनता एक दोष है जो स्वार्थी समाज की देन है। आज किसी को समाज और परिवार की फिक्र नहीं है, एक ही चीज की फिक्र है और वह यह है कि किस तरह से पैसा आ जाए। आने वाले दिनों में आप बहुत ही बुरी दशा का सामना करेंगे और सबसे अधिक बुरी दशा हिंदुओं की ही होगी, क्योंकि अधिकतर हिंदू अपने मूल धर्म को छोड़ चुके हैं। चाणक्य नीति के अनुसार जो महिला जिसकी पैर की कनिष्ठा अंगुली क्या उसके साथ वाली उंगली धरती को स्पर्श ना करती हो और अंगूठी की साथ वाली उंगली अंगूठे से बहुत ज्यादा लंबी हो, ऐसी स्त्रियां हालात और परिस्थिति के अनुसार अपना चरित्र बदल लेती है। ऐसी ऐसी महिलाएं सौभाग्य में बहुत क्रोधी होती है, उन पर नियंत्रण कर पाना बहुत कठिन होता है। इनकी चरित्र पर कभी भी विश्वास नहीं किया जा सकता। ललाट या माथा अधिक लंबा होता है, ऐसी महिलाओं अपनी देवर के लिए अशुभ होती है। जिन महिलाएं।